शुरू करते हैं इस वीडियो को और एनालाइज करेंगे हम बैंक निफ्टी के आज के चार्ट को जो कि हमारा एक रेगुलर प्रोसीजर मेरे ख्याल से बन जाएगा। हम जो है डेली बेसिस पे बैंक निफ्टी का जो भी चार्ट है, क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या कुछ ट्रैप रहे हैं बैंक निफ्टी के, या क्या स्ट्रेटजी हमें बना के जो है निफ्टी में ट्रेड करना चाहिए। मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता जो चुका हूँ कि मैं भी एक बिगिनर ट्रेडर हूँ, मैं, मेरी भी जो है ट्रेडिंग में स्टार्टिंग है, तो मेरे भी लॉसेज होते हैं, ऐसा नहीं है कि मेरी, मेरे जो है लॉसेज नहीं होते हैं। लेकिन मैं जब भी बैंक निफ्टी या निफ्टी या ऑप्शन में जब भी ट्रेड करता हूँ तो कंपलसरी मैं जो है अपनी स्टॉप लॉस लगा के जो है ट्रेड करता हूँ। मेरे टारगेट पहले से फिक्स होते हैं कि मुझे जो है चालीस पॉइंट का टारगेट चाहिए या अस्सी पॉइंट का चाहिए या उससे बड़ा टारगेट चाहिए। साथ ही जो मेरी स्टॉप लॉसेस होती हैं, जब भी मैं कोई ट्रेड जो है बाई करता हूँ तो फॉर एग्ज़ाम्पल जैसा मैंने दो सौ रुपये पे बाई किया और शेयर का प्राइस जो है दो सौ दस पे जो है चला गया, तो अगर मेरी एक सौ साठ रुपये की जो है स्टॉप लॉस थी, तो सबसे पहले मेरा काम होता है कि मैं अपनी जो है लॉसेस को कट करने की कोशिश करता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि मेरी लॉसेस जितनी कम से कम हो उतना मेरे लिए अच्छा रहेगा। तो जैसे ही प्राइस दो सौ दस पे दो सौ पंद्रह पे जाता है, मैं अपनी स्टॉप लॉस जो है वो एक सौ साठ से एक सौ सत्तर पे फिक्स करता हूँ। और जैसे जैसे प्राइस जो है ऊपर बढ़ते जाता है, जैसे जैसे दस पॉइंट ऊपर बढ़ते जाता है, मैं जो है हमेशा जो है चालीस पॉइंट स्टॉप लॉस नीचे रखता हूँ, जो कि मतलब जो भी उसका हाई होता है, और उसमें अगर मेरी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाती है तो मैं वहाँ से जो है अपना एग्जिट कर जाता हूँ। कभी-कभी होता ये है कि मैं दो सौ पे बाई करता हूँ तो हो सकता है कि मेरी जो एक सौ साठ रुपये की स्टॉप लॉस है वो हिट हो जाए, तो उस चीज़ पे जो है हमें ज़्यादा सोचना नहीं है, क्योंकि अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपकी स्टॉप लॉसेज हिट होंगी होंगी, आपको लॉसेज जो है होंगे ही होंगे। तो क्या कुछ रहा बैंक निफ्टी के चार्ट में? तो सबसे पहले मेरी जो स्ट्रेटजी रहती है, मैं जो भी ग्लोबल मार्केट्स होती हैं, जो भी ग्लोबल न्यूज़ होती है, मैं उसको जो है रीड करता हूँ अर्ली मॉर्निंग। और जैसा मैंने जो है जो भी जैसे यूएस की मार्केट का मैं एग्जांपल लूँ, नस्दाक का या डो जोन्स का मैं एग्जांपल लूँ, तो मैंने देखा था कि पूरा voletile चार्ट हमें देखने को मिल रहा था, यानी कि दोनों ही तरफ के मूव संभव थे यूएस के मार्केट में, यानी कि मार्केट ऊपर भी गया, मार्केट जो है नीचे भी गया, पूरा voletile हमें देखने को मिल रहा था। तो वहाँ पे जो है मुझे थोड़ा सा जो है अंदाज़ा लगा कि हमारा मार्केट भी जो है ऊपर नीचे आज के दिन रह सकता था। और आज तो जो है जो ये थे ऑप्शंस थी, उनकी एक्सपायरी भी थी, वीकली एक्सपायरी भी थी और मंथली एक्सपायरी दोनों आज जो है हमें देखने को आज जो दोनों की एक्सपायरी थी, मंथ एक्सपायरी भी और वीकली भी, तो voletile रहने की तो पूरी पूरी संभावना थी। तो चार्ट पे क्या हुआ, चार्ट पे जैसे ही मार्केट ओपन हुआ, मार्केट जो है चालीस हज़ार के आसपास जो है इस लेवल पे यहाँ पे ओपन होता है।
और यहाँ से जो है कंटिन्यूसली हमें कुछ रेड कैंडल जो है बनती हुई देखने को मिलती है। तो सिंपली जो है आपको कुछ एक्स्ट्रा ट्राई नहीं करना है। अगर आपको लग रहा है कि रेड कैंडल फॉर्म हो रही हैं तो आप जो है सीधे सीधे कॉल को जो है सोल्ड सेल कर सकते हैं वहाँ पे आप, या फिर आप जो है पुट को बाई कर सकते हैं। इस पॉइंट की बात करें तो चालीस हज़ार से जो है सीधे सीधे ये आपको तीन सौ चार सौ पॉइंट जो है यहाँ पे स्टार्टिंग में ही मार्केट ने आपको जो है निकाल के दे दिए थे। उसके बाद एक जो है हमें बड़ी सी एक कैंडल देखने को मिली, जो कि यहाँ पे एक छोटी सी डंडी इसमें देखने को मिल रही है। इसका मतलब समझिए कि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे जो बायर्स थे वो बायर्स हमें देखने को मिले, यानी कि जो बुल थे, बुल और बियर तो आप समझते होंगे, तो जो बुल्स थे वहाँ पे जो है उन्होंने यहाँ पे जो है वापसी करना शुरू किया, बाइंग जो है कॉल में करना शुरू किया। और यहाँ पे क्या हुआ, नीचे की तरफ से इसको जो है रिजेक्शन मिला, उस वजह से कैंडल जो फिनिश हुई, कैंडल जो है इस तरह की कैंडल यहाँ पे फिनिश हुई और एक बड़ा हैमर जो है हमें बनता हुआ देखने को मिला। तो उसके बाद जो है यहाँ पे एक शार्प मूव हमें ऊपर की, यानी कि इतनी तगड़ी बाइंग यहाँ पे थी, शार्प मूव जो है ऊपर की तरफ हमें जो है देखने को मिला। और जो भी मार्केट की लॉसेस थी, यानी कि जो 400 पॉइंट नीचे गया था, तो 400 पॉइंट की रिकवरी हमें जो है सिर्फ 15 मिनट में, 20 मिनट में जो है पूरे मार्केट की रिकवरी हमें जो है देखने को मिल गई। उसके बाद जब जो है हमें दो अपॉर्चुनिटी तो यहाँ पे थी, जो जैसा मैंने बताया स्टार्टिंग में जो मॉर्निंग ट्रेडर होंगे उन्होंने सबसे पहले जो है पुट को बाई किया होगा। पुट को बाई करने के बाद जब उन्होंने यहाँ पे एग्जिट करने के बाद मेरे ख्याल से जो शार्प ट्रेडर होंगे, जो शार्प माइंड के साथ ट्रेड करते हैं, उन्होंने जो है फटाफट से एक जो है उन्हें उन्होंने कॉल जो है बाई किया होगा और यहाँ पे जो है मोटा प्रॉफिट जो है कमाया होगा। मैंने भी आज के दिन ट्रेड किया है, मैंने सिर्फ एक ट्रेड आज के दिन लिया था, सॉरी एक नहीं, मैंने दो ट्रेड लिए थे, एक में मैंने प्रॉफिट किया और एक में मैंने छोटा सा लॉस किया। लॉस जिसमें किया वो मेरी जो थी जो मार्केट के लास्ट के आवर थे तीन बजे के आसपास, वहाँ पे मैंने वो ट्रेड लिया था जीरो हीरो, जिसमें जो है या तो टारगेट मेरा डबल का था और स्टॉप लॉस जो थी वो मेरी लगभग उससे जो है जो भी फॉर एग्जांपल मैं बताऊँ आपको, मैंने जैसे पच्चीस रुपये पे कुछ क्वांटिटी बाई की थी तो मेरी जो स्टॉप लॉस थी वो दस रुपये पे थी और मेरा जो टारगेट था वो फोर्टी नाइन रुपये के आसपास था। मुझे जो है ये प्राइस जो था ये पैंतीस रुपये चालीस रुपये के आसपास तक गया। हालांकि मेरा टारगेट अचीव नहीं हुआ, बाद में जो है मेरी स्टॉप लॉस यहाँ पे दस रुपये की हिट हो गई। कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस हिट हो गई, ट्रेड करते हैं तो स्टॉप लॉस हिट होती रहती है। तो मैंने जो है कब ट्रेड किया मार्केट में, मैंने जो है इस लेवल में, यानी कि जब यहाँ पे मार्केट ट्रेड कर रहा था तो मुझे लग रहा था कि मुझे, जैसे मैंने बताया, मुझे पूरी संभावना थी कि मार्केट जो है दोनों तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे पहले जो है पुट को, पुट के लिए मौका दिया, उसके बाद यहाँ पे फिर कॉल के लिए मौका दिया और वापस से फिर पुट के लिए मौका दिया। अब यहाँ पे जबकि एक लेवल पे यहाँ पे बार बार जो है नीचे सपोर्ट लेके शेयर ये सॉरी निफ्टी बैंक का जो चार्ट है वो ट्रेड कर रहा था। तो सीधी सीधी मेरे लिए जो है एक बन रहा था। मैंने जो है अपना इस लेवल पे कि जब भी इस लेवल पे क्रॉस करेगा मैंने जो है बाई करनी है, मुझे जो है कॉल को बाई करना। और मैंने एग्जैक्टली वही किया, मैंने जो है कॉल को बाई किया और कॉल को बाई करने के बाद विद इन सेकेंड्स मेरा टारगेट अचीव हो गया, क्योंकि इतनी बड़ी कैंडल जो है पहली बार में ही फॉर्म हो गई। तो जब भी आपको कोई ब्रेकआउट देना हो तो ब्रेकआउट जो है इसी तरह से मिलता है। ब्रेकआउट जो है इस तरह के फॉल्स ब्रेकआउट में मत फंसीएगा, जो छोटे मोटे ब्रेकआउट कि ये जो है यहाँ पे थोड़ा सा निकल गया, ये ब्रेकआउट है, ये ब्रेकआउट है। ब्रेकआउट वही होता है जब जो है एक बड़ी सी कैंडल आपकी फॉर्म होती है, वहीं पे जो है आपको बाइंग करना चाहिए। तो मेरा जो टारगेट था वो 50 पॉइंट निकालने का था और 50 पॉइंट मैंने जो है इसमें निकाले और वहाँ से जो है मैंने एग्जिट अपना किया। एक लोट में मैं काम कर रहा हूँ अभी मैं, जैसे मैंने बताया मैं भी एक लर्नर हूँ ट्रेडिंग के मामले में, तो मैं छोटी क्वांटिटी लेके और छोटे पॉइंट निकालने की कोशिश कर रहा हूँ अभी के समय में। वापस से जो है मार्केट गया, ये बार बार जो है हमें एक रेसिस्टेंट इसका बनता हुआ देखने को मिल रहा था। जैसा मैंने बताया कि ना तो मार्केट ने अपनी पहली जो, पहला जो लो लगाया था ना तो उसको ब्रेक किया, और उसके बाद जो दूसरा लो लगाया था, सेकंड लो जो लगाया था ना उसको ब्रेक किया, और जो है ना ही जो रेसिस्टेंट था ना ही रेसिस्टेंट को ब्रेक किया। तो ऊपर की जो ये पूरी लाइन है ये हमें रेसिस्टेंट इसका देखने को मिल रहा है। रेसिस्टेंट को बार बार टकरा के मार्केट जो है नीचे अभी के समय में आ रहा था आज के दिन। तो कुल मिला के वही बात है, सिंपल स्ट्रेटजी के साथ कोई इंडिकेटर मैं यूज नहीं करता हूँ किसी भी तरह की। जिस दिशा में मार्केट चलता है मैं उस दिशा में ट्रेड लेने की कोशिश करता हूँ, कभी भी मैं अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड लेने की कोशिश नहीं करता हूँ। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे अगर मैं बाई करता तो यहाँ पे मैं पुट बाई करने की कोशिश करता। हालांकि मैं पहले से मन बना चुका था आज के दिन कि आज मुझे जो भी बाइंग करनी है वो मुझे सपोर्ट के आसपास करनी है और कॉल में मुझे बाई करना है। तो यहाँ पे तो मेरी अपॉर्चुनिटी मिस हो गई थी। मैंने जो है कुछ 10-15 मिनट जो है मार्केट पे ध्यान नहीं दिया और वहीं पे जो है इतना बड़ा मूव जो है मेरे हाथ से मिस हो गया। लेकिन ये जो मुझे अपॉर्चुनिटी मिल रही थी यहाँ पे जो है मैं बिल्कुल अपना जो है ध्यान लगा के बैठा हुआ था अपने सिस्टम पे, अपने सेटअप पे। तो यहाँ पे जो है जैसे ही मुझे जो है लगा कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, मैंने जो है तुरंत फटाफट से जो है एंट्री की। मैं जब भी ये ट्रेड करता हूँ मैं प्राइस अबव लगा के ट्रेड करता हूँ। फॉर एग्जांपल ये जो कैंडल है, कैंडल यहाँ पे फॉर्म हो रही है या जो भी कैंडल है, जैसा मैं दिखाऊँ आपको दूसरे उसमें, तो यहाँ पे देखिए जैसे ये वो उनतालीस सात सौ का कॉल है जिसको मैंने बाई किया था। तो यहाँ पे मैं ये जो इसका हाई था मैंने यहाँ पे लगा के रखा हुआ था दो सौ रुपये के आसपास कि जब भी जो है इसका प्राइस एक सौ साठ रुपये के आसपास घूम रहा था उस समय पे, तो मैंने लगा रखा था कि दो सौ रुपये से जब भी ऊपर जाएगा तो मेरा जो है ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। ऑर्डर मेरा प्लेस हो गया, मतलब कंप्लीट हो गया ऑर्डर दो सौ रुपये पे, और विद इन सेकंड्स मेरा जो है दो सौ पचास रुपये का जो मेरा टारगेट था वो भी मेरा जो है इसमें अचीव हो गया। तो जब भी मैं ट्रेड लेने की कोशिश करता हूँ तो मैं मार्केट पे बाई नहीं करता हूँ, या तो मैं प्राइस बिलो या फिर प्राइस अबव।
उस हिसाब से मैं जो है अपनी बाइंग करके चलता हूँ। हालांकि ये जो है बाद में हमें जो है चार सौ रुपये के ऊपर भी जाता हुआ देखने को मिला, लेकिन मेरी जो एंट्री थी दो सौ रुपये पे थी और मेरा जो एग्जिट था वो दो सौ पचास रुपये पे था। तो ट्रेडिंग में निफ्टी बैंक हाईली voletile एक ही इंडेक्स होता है, काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटी इसमें होती है। इसका विद इन सेकंड्स जो है आपकी स्टॉप लॉसेस हिट हो, हो जाती है, विद इन सेकंड कभी कभी आपके टारगेट जो है हिट हो जाते हैं, अचीव हो जाते हैं। तो पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है, अपने माइंड को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। जो साइकोलॉजी दिमाग में चलती है ट्रेडिंग की, ट्रेडिंग करना आसान है लेकिन ट्रेडिंग की जो साइकोलॉजी है, जो आपके माइंड में जो प्रेशर रहता है वो उसको हैंडल कर पाना, जिसने उसको हैंडल करना सीख लिया वो जो है एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन गया। जो उसको हैंडल नहीं कर पाया वो जो है कभी भी उस साइकोलॉजी से, उस प्रेशर से नहीं निकल पाया, वो कभी भी जो है एक अच्छा ट्रेडर जो है नहीं बन सकता है। तो पहले पुट का मूव दिया, कॉल का मूव दिया, फिर से पुट का मूव, फिर से यहाँ पे कॉल का मूव हमें देखने को मिला और लास्ट के जो voletile वाले आवर होते हैं वहाँ पे जो है दोनों ही तरफ के मूव जो है हमें आज के दिन मार्केट में देखने को मिले। तो कुछ लोगों की क्वेश्चंस रहते हैं कि जो भी है आपने जो भी प्रॉफिट कमाया या जो भी आपने लॉस किया तो आपने जो है उसका जो है आप हमें वो दिखाइए, हिस्ट्री वगैरह दिखाइए, जो भी आपका प्रॉफिट या लॉस है। तो उस उनको ध्यान में रखते हुए जो है मैं आपको जो है अपना आज का जो है प्रॉफिट या लॉस जो भी है वो मैं दिखा रहा हूँ। बारह सौ पचास रुपये का जैसा मैंने बताया, दो सौ पे मैंने बाई किया था और ढाई सौ पे मैंने जो है एग्जिट कर दिया था और कहाँ पे मैंने एग्जिट किया था वो भी आपको जो है आ, सब कुछ मैंने चार्ट में बता दिया था।